जय हिंद। देखिए, भारत जो है वो दोनों ओर से दुश्मनों से घिरा हुआ है, एक और पाकिस्तान और एक और चाइना। चाइना जो है वो हमारे ऊपर हमेशा निगरानी रख रहा है, उसके पास सर्वेलांस के लिए बहुत बड़े बड़े शिप हैं। अभी नेवी के सर्वेलांस में वो पूरे वर्ल्ड में सबसे आगे चल रहा है। अब यहाँ हमारी जो हिंद महासागर है तो चाइना इस हिंद महासागर में भी अपने पांव पसार रहा है। अब चाइना के पास भी बैलिस्टिक मिसाइल है, पाकिस्तान के पास भी है। तो इन मिसाइलों को जब कभी भी लॉन्च किया जाएगा तो इन्हें पकड़ने के लिए, या फिर चाइना ने यहाँ पे कोई अपना शिप ही दे दिया, हम लोग तो इधर से तैयार रहते हैं कि यहाँ चाइना है, इधर पाकिस्तान है, चाहे मान के चलिए यहाँ पे चाइना ने अपना कोई नेवी का शिप डिप्लॉय कर दिया और यहाँ से बैलिस्टिक मिसाइल छोड़ दिया, तो हमें वहाँ ट्रेस करने के लिए कोई चाहिए कि नहीं चाहिए। अब ये समुंदर है, यहाँ एरिया समुंदर में रडार परमानेंटली नहीं लगा सकते, तो इसके लिए आ, आता है एक सर्वेलांस रडार। ये न्यूक्लियर मिसाइल को या फिर बैलिस्टिक मिसाइल जब छोड़ी जाती है तो इसके ऊपर सैटेलाइट एंटीने लगे रहते हैं बहुत बड़े बड़े, ये किसी भी सैटेलाइट दूर से दूर आ रही मिसाइलों को आराम से ये ट्रेस कर लेते हैं। भारत के पास इसकी कमी थी, 2014 में ही इस पर काम हो चुके थे और इसे 18 में हल्का सा मतलब इसे सी ट्रायल किया गया था। अभी इसे फाइनली INS ध्रुव के नाम पर इंडक्ट कर लिया गया। जब इसे सीक्रेटली नाम दिया गया था तो V C triple one triple one eight four नाम दिया गया था। इसे इंडियन नेवी ने डिजाइन किया है। खास करके इसका जो मकसद है वो सर्वेलांस का काम है और हाई लेवल का जो 2000 किलोमीटर ज़्यादा आगे तक सर्वेलांस कर सके। ये बहुत बड़ा शिप है, 15,000 टन का इसका डिस्प्लेसमेंट है और ये पानी में इसकी स्पीड लगभग 40 किलोमीटर प्रति घंटे रहने वाली है इस भारी भरकम शिप की। इस शिप की खासियत तो 75 मीटर लंबा है और 22 मीटर चौड़ा है। इस पे एक टाइम पर 300 क्रू मेंबर रह सकते हैं। सबसे खतरनाक बात है इसका रडार सिस्टम। इसका रडार जो है वो 360 डिग्री घूम सकता है और इसके रडार में एक और खासियत है कि ये इसका रडार एक सिंगल रडार ना बनके बल्कि छोटे छोटे रडार के ग्रुप बना हुआ है जिसे टीआर मॉड्यूल कहते हैं। ये आप देख रहे हैं तो इसका हर एक छोटा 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 हिस्सा है वो अपने आप में एक स्वतंत्र रडार है। इसकी कुल संख्या चौसठ सौ है। तो चौसठ सौ टीआर मॉड्यूल है वो चौसठ सौ वेब छोड़ेंगे। इससे फायदा ये होता है कि मल्टीपल टारगेट पे हम लोग फोकस कर सकते हैं। जैसे मान के चलिए यहाँ से दो टारगेट आ रहा है तो चौसठ सौ में से मान के चलिए सौ ठो टीआर मॉड्यूल डायरेक्ट इस पर फोकस रखेगा, सौ ठो इस पर फोकस रखेगा, तो बाकी सब तो बचे रहेंगे ना, कुछ इस पे रख लेगा कुछ इस पे रख लेगा। तो पहले एक सिंगल रडार होता था जो एक ही पे नजर रख पाता था। तो अब टीआर मॉड्यूल से क्या है कि जिधर हमको थ्रेट ज्यादा है अपने टीआर मॉड्यूल को उस डायरेक्शन में हम लगा देंगे ताकि वहां पर पर्टिकुलर हम लोग निशाना लगा सके और ये एक साथ दस टारगेट पर निशाना लगा सकता है, मतलब लॉक कर सकता है, उसे नजर रख सकता है। और 2000 किलोमीटर दूर से ही ये रडार जो है इस INS ध्रुव पर लगाया गया है वो दुश्मन पर नजर रख सकता है। इसके पिछले डेक पर एक हेलीकॉप्टर को लैंड करने के लिए भी जगह दिया है ताकि वो इमरजेंसी की स्थिति में यहाँ पर इवैक्यूएशन या जरूरी संसाधन या यहाँ से लोगों को निकालने में मदद कर सके। बैलिस्टिक मिसाइल बहुत दूर तक हमला कर सकती है, ये कई हजार किलोमीटर जा सकती है, डायरेक्ट हमला नहीं करती है, ये छुपी हुई जगह पर रहती है, या वो सबमरीन से लॉन्च कर दी जाएंगी या फिर कनिस्टर्स में इस तरह से लॉन्च कर दी जाती है। और जब वो री एंट्री करती हैं तब आदमी को पता चलता है कि हमारे ऊपर मिसाइल का अटैक हो गया। बीच में अगर पता चल जाएगा तो हम उसे न्यूट्रलाइज कर सकते हैं। इसे ही न्यूट्रलाइज करने के लिए और समुद्री एरिया में पता लगाने के लिए INS ध्रुव काम करेगा। यहाँ से अगर कोई बैलिस्टिक मिसाइल लॉन्च की जाती है तो इस रास्ते में ही इसे ट्रैक कर लेगा कि ये किस स्पीड से जा रहा है और कहां तक ये जा सकता है, और फर्दर इंफॉर्मेशन भेज देगा वो अपने दूसरे शिप पर या वहां जहां हमारा एयर Defense लगा हुआ है, और वो एयर Defense इसे बीच रास्ते में ही न्यूट्रलाइज कर देगा। भारत बहुत ही तेजी से अपना रक्षा क्षेत्र में कदम बढ़ा रहा है। इसी को देखे होंगे तो भारत का जो Defense बजट था इस बार, तो उसमें हम लोगों ने अपने Defense इंपोर्ट में जो आयात करते हैं उसमें लगभग तैंतीस परसेंट की गिरावट देखे हैं। अब हम लोग का जो देखिए, हम लोग का जो इंपोर्ट होता है वो बहुत ज़्यादा होता था। एक वक्त था जब दुनिया में हम टॉप पर थे, लेकिन अभी तो सऊदी अरब टॉप पर है, फिर आता है इंडिया, फिर मिस्र, ऑस्ट्रेलिया और चाइना आते हैं इंपोर्ट के मामले में। तो अब हम लोग भारत सरकार ने लगभग डेढ़ सौ ऐसे छोटे बड़े हथियारों का लिस्ट बनाया है जिसका हम इंपोर्ट नहीं करेंगे, बल्कि भारत से ही उसे बनाएंगे, भारत के ही जो मेक इन इंडिया प्रोग्राम के तहत। और हम लोग एक्सपोर्ट पे भी ध्यान दे रहे हैं। तो एक्चुअली क्या है कि हम लोग इंपोर्ट को कम कर दिए ताकि हम स्वदेशी बना रहे हैं, इसलिए हम लोग का तैंतीस परसेंट गिरावट देखा गया। इसका मतलब ये नहीं है कि हम लोगों ने हथियारे नहीं लाए हैं या फिर सेना में कुछ छूट दे दिया गया या फिर उसमें ढिलाई बरती जा रही है, ऐसा नहीं है, हम उसे बना रहे हैं। तो जब हम मेक इन इंडिया करेंगे तो इंपोर्ट घटेगा ही। ये अच्छी बात है कि हमारे यहाँ घट रहा है और इंपोर्ट घट रहा है और एक्सपोर्ट बढ़ रहा है, लेकिन बहुत संतोषजनक एक्सपोर्ट नहीं देखा जा रहा है सेना के सेक्टर में, Defense में। Defense में सबसे ज्यादा यूएस का वर्चस्व है, सैंतीस परसेंट लगभग पूरी दुनिया का एक्सपोर्ट अकेले यूएसए कर देता है, सत्रह परसेंट रूस करता है, आठ परसेंट फ्रांस, चाइना का नंबर चौथे नंबर पर है फाइव पॉइंट टू परसेंट पे, इंडिया जीरो पॉइंट टू परसेंट है। हालांकि इंडिया का बहुत पीछे है। और आज की जो लड़ाई होगी वो मेनली मिसाइलों और क्रूज मिसाइल और इस पे डिपेंड करेगी ड्रोन पर। ड्रोन के टेक्नोलॉजी में भारत बहुत ही पीछे है, हालांकि क्रूज मिसाइल के टेक्नोलॉजी में भारत बहुत आगे है। आपको बताए भी थे हम लोगों ने फिलीपींस को एक्सपोर्ट करना चालू भी कर दिया है। भारत अभी मुख्य रूप से बड़े जो एडवांस लेवल के चीजें हैं उन्हीं का आयात कर रहा है, जैसे मैं राफाल हो गया, एस फोर हंड्रेड हो गया, चिनूक हेलीकॉप्टर हो गए, इस तरह के कुछ हल्के हैविट्जर ये सब हो गए, एयर Defense, इसी सब चीज़ों का भारत आयात कर रहा है, जिसकी टेक्नोलॉजी भारत के पास अभी उतनी अच्छी नहीं है और उसकी सख्त जरूरत है। जबकि अगर देखेंगे भारत को निर्यात करने के लिए तो भारत ने बहुत सारे छोटे छोटे देशों को निर्यात करना चालू कर दिया है, चाहे वो अफ्रीका के देश हो, हमारे पड़ोसी देश हो, उन लोग को निर्यात करना चालू कर दिया। चाहे वो अभी देखेंगे मेक इन इंडिया के तहत ही हम लोगों ने अपना हेलीकॉप्टर, अपना तेजस जहाज, फिर एयरक्राफ्ट कैरियर तक बना दिए। तो इन सब छोटे छोटे हथियारों को भारत बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट कर रहा है। इससे भारत में रोजगार भी बढ़ेगा और भारत को एक्सपोर्ट भी बनेगा। देखिए ऐसा नहीं है कि एक मेन रोजगार के लिए। जितना हथियार हम बनाएंगे ना तो उसके बाद हमें उससे कुछ सीख मिलेगी, तो हमारी टेक्नोलॉजी खुद एडवांस होगी। अब हम बनाएंगे ही नहीं, सोचेंगे कि एक ही बार हम राफेल बनाएंगे, तो ऐसा नहीं है। देखिए हम जब दीवार पे कांटी ठोकते हैं तो एक बार हथौड़ी मारते हैं तो कांटी नहीं जाता है, लगभग आठ दस बार मारना पड़ता है। तो इसका मतलब ये नहीं कि जो पहली दूसरी तीसरी बार आपको तो हथौड़ी मारे थे उसका कोई वैल्यू नहीं है, उसका भी बराबर वैल्यू है उसमें यहाँ पे, लेकिन फाइनली सफलता अंतिम में मिलती है। तो फ्रांस ने जो राफेल बना लिया है, फर्स्ट टाइम में राफेल नहीं बना लिया था, उसकी भी बहुत सारी टेक्नोलॉजी फेल हुई थी। तो हम जितना ठोकर खाएंगे उतना ही हम समझेंगे कि आखिर इसमें क्या क्या टेक्नोलॉजी हो रही है। आत्मनिर्भर होना इतना ज्यादा जरूरी है कि अभी देखेंगे जापान का म्यांमार के साथ बड़ा अच्छा रिलेशन था, लेकिन अभी म्यांमार में तख्ता पलट हुआ है। तो तख्ता पलट होने से पहले म्यांमार की सरकार जो आंग सान सू की थी वो जापान से एक सैटेलाइट लॉन्च करने के लिए बोली थी। तो जापान ने उस सैटेलाइट को डायरेक्ट लॉन्च नहीं किया, बल्कि उसने अंतर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पर इसे ले जाके लॉक किया और कहा कि भाई हम इसके बाद इसे जब एक उचित ऑर्बिट आएगा तो हम उसमें लॉन्च कर देंगे। तब तक इधर तख्ता पलट हो गया। तो जापान ने कह दिया कि भैया ये तो सेना से हमारा समझौता ही नहीं था, हमारा तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट से समझौता था, तो जब सरकार आएगी तो हम ये सैटेलाइट लॉन्च करेंगे। अभी उसको यहीं पे बांध के रखा है, खूंटा में जैसे भैंस बांधा जाता है, सैटेलाइट बांध के रख ले। तो हम लोग तो अंतरिक्ष के मामले में आत्मनिर्भर है। तो ये बहुत भारत के लिए भी अच्छा है कि भाई भारत बहुत ज्यादा सैटेलाइट को भी ईजिली लॉन्च कर सकता है। तो आप देख सकते हैं कितना ज्यादा जरूरत होती है आत्मनिर्भर बनने की, वरना युद्ध या विकट परिस्थिति के समय में कोई भी देश मना कर देगा। जैसे मान के चलिए हमारा फ्रांस से अगर रिलेशन खराब हो जाता है तो क्या वो राफेल का पार्ट पुर्जा देगा? उसमें कोई सेंसर रडार कुछ भी बिगड़ गया नहीं देता है। खैर हमारा रिलेशन अच्छा है, लेकिन अगर खुद से बनाते तो ज्यादा बेटर रहता। अभी भारत के लिए बहुत अच्छी खबर है कि भारतीय नेवी ने अपना अंडरग्राउंड सबमरीन को रखने का व्यवस्था कर लिया है। ये ये आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम के पास किया गया है। इस व्यवस्था के तहत जमीन के अंदर पहाड़ों को खोद कर एक गुफा बनाया जाएगा, उसमें इस पनडुब्बी को लेकर चले जाएंगे, तो पता ही नहीं चलेगा हमारी पनडुब्बी कहाँ है। तो इसके बारे में हम चर्चा करेंगे, क्योंकि भारत सरकार ने जब देखा था हमारी नेवी ने कि चीन की पनडुब्बी ऐसे इमेज में देखेंगे तो ऐसे आ रही है और अंदर कहीं घुस जाएगी, इसके अंदर बेस बनाया था, तो भारत सरकार को भी लगा था कि हमें भी बनाना चाहिए। तो नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरह से ये अंडरग्राउंड बेस काम करते हैं और इसका क्या फायदा और क्या नुकसान हो सकता है, और अगर इसके ऊपर ही एटमिक हमला हो जाए तो फिर ये कैसे सुरक्षित बच सकते हैं। और आप सबका एक बार तहे दिल से फिर से धन्यवाद, आप सब लोगों ने इतना स्नेह दिया जो इतना जल्दी सात मिलियन सब्सक्राइबर पहुंचा दिए। education चैनल को बहुत कम ग्रोथ मिल पाता है, लेकिन आप सब लोग को फिर से तहे दिल से हाथ जोड़कर धन्यवाद देते हैं। आप लोगों ने इतना जल्दी पहुंचा दिया ना कि मेरा सात मिलियन बहुत पहले हो गया, मतलब तेरह बारह तेरह तारीख को हो गया था, लेकिन वो अपडेट नहीं कर रहा था। मेरे पास मेल आया यूट्यूब की ओर से कि आपका इतना जल्दी कैसे हो गया, हम आपके सब्सक्राइबर गिन मतलब देखना चाहते हैं, चेक करेंगे कि आप ठीक आदमी है कि नहीं। तो भाई साहब एक तो अजीब टाइप का लग गया कि भाई हमारे ऊपर इंक्वायरी क्यों कर रहा है यहाँ पे। और उन लोग का मेल भी गजब का आता है, कैलिफोर्निया वगैरह उसका हेड ऑफिस है, तो वहां से मेल आता है, तो उनकी लैंग्वेज भी गजब की रहती है, एकदम ऑफिस प्रोफेशनल एकदम। हमको लगा क्या करेगा भाई साहब, फिर उसने तीन चार दिन तक किया मेल, और फिर बातचीत मेल टू मेल ही होती है उन लोगों से। तब वही उन्होंने कहा कि नहीं आपके जितने भी हैं सब जेन्युइन है, और बहुत खुशी हुआ। और तब जाके उसने अपडेट किया, तब आया सात मिलियन। आप सब लोग का तहे दिल से धन्यवाद। और ऐसे ही हुआ एप्लीकेशन पे, Khan Sir official एप्लीकेशन पे अब तक तेरह लाख से ज़्यादा स्टूडेंट हो चुके हैं, लेकिन प्ले स्टोर का रहा है कि नहीं इतना जल्दी कैसे हो गया, जब तक हम पूरा क्लियर नहीं करेंगे तब तक हम भी अपडेट नहीं करेंगे उसको। तो आप सब लोग का इतना स्नेह मिलता है। तो हम भी अभी थोड़ा सी क्या है कि पटना में ऑफलाइन क्लासेस खुल गई हैं, तो यहाँ आठ घंटा नौ घंटा डेली क्लास लेना पड़ता है, तो थोड़ा टाइम कम मिल पाता है। लेकिन फिर भी अब हमने थोड़ा सा प्लान चेंज करेंगे, तो नेक्स्ट वीक से आप लोग को रेगुलर वीडियोस मिलते रहेंगे और इस वगैरह जो भी चीज़ें बाकी रह गई हैं वीडियोस में उसको भी हम बताएंगे। आप सब लोग का तहे दिल से धन्यवाद, बहुत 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 धन्यवाद आप लोग का। Thank you. मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।